लगता है यूपी में Congress मायावती और Akhilesh Yadav दोनों के वोट बैंक पर नजरें गड़ाई बैठी है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं कि एक तरफ तो Priyanka Gandhi Vadra army chief Chandrashekhar से मुलाकात करने का कोई मौका नहीं छोड़ती, तो वहीं दूसरी तरफ आज प्रियंका Akhilesh Yadav के गढ़ Azamgarh पहुंचेंगी। बताया जा रहा है कि Congress महासचिव सीएए के खिलाफ रैली के दौरान पुलिस की पिटाई में घायल हुए प्रदर्शनकारियों से मुलाकात करेंगी। माना जा रहा है कि Congress अब Akhilesh Yadav के गढ़ में सियासी सेंधमारी की कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि प्रियंका 2 दिन पहले नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी गई थीं। दिल्ली के शाहीन बाग की ही तरह Azamgarh के मौलाना जौहर पार्क बिलरियागंज में सीएए के खिलाफ धरना प्रदर्शन चल रहा था। बीते दिनों आंदोलनकारियों को पुलिस ने खदेड़ दिया था। इसके साथ ही कई प्रदर्शनकारियों पर मुकदमे दर्ज किए गए और कई को जेल में बंद भी किया गया। Congress के स्थानीय नेताओं ने जेल में बंद प्रदर्शनकारियों से भी मुलाकात की। अब इन प्रदर्शनकारियों से मिलने आज प्रियंका पहुंचेंगी। आपको बता दें कि यूपी में प्रदर्शनकारियों पर पुलिस की बर्बरता के खिलाफ Priyanka Gandhi Vadra बीते दिनों राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग पहुंची थी। इस शिकायत पर एनएचआरसी ने उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव और डीजीपी को एक नोटिस भी जारी किया था। प्रियंका ने UP Police पर प्रदर्शन के दौरान कथित तौर पर अत्याचार करने का आरोप लगाया। आयोग ने यूपी सरकार को नोटिस का जवाब देने के लिए 6 हफ्ते का वक्त दिया है। इतना ही नहीं, हाल ही में Azamgarh में Akhilesh Yadav के खिलाफ लापता होने के पोस्टर भी लगाए गए। Congress के अल्पसंख्यक विभाग की तरफ से चस्पा किए गए इन पोस्टरों में सीएए और एनआरसी विरोधी प्रदर्शन में मुस्लिम महिलाओं के साथ पुलिस की बर्बरता को लेकर Akhilesh Yadav की चुप्पी पर सवाल उठाए गए। तो वहीं उलेमा काउंसिल ने भी Akhilesh Yadav को ट्विटर वाला नेता बताया था। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.